मेरी एसपी बिलासपर से भी बात हुई उन्होंना के छे लोगों को हरासप में ले लिया है और बाकी के लोग भागे हुए जो लोग हरासप में ले हैं उनसे जब इनिवेस्टिकेट किया जाएगा तो अपने आप बताएंगे कि कौन कौन लोग थे पूर्व कॉंग्रेस विधायक बंबर ठाकूर पर आज चिंडिगण मनाली एनेच पर तेजधार हत्यार से जान लेवा हमला हुआ है हमला मंडी मांडवा में कुछ लोगों ने किया है हमले में घायल हुए बंबर ठाकूर क्षेतरी अस्पताल बिलासपूर में उक्चारा धी है इस बीच बंबर ठाकूर को देखने के लिए कॉंग्रेस के नाराज विधायक राजंदर राणा पहुंचे राणा ने क्या कहा देखें ये रिपोर्ट इसे मुझे पता लगा कि ऐसी घटना गटी है को हमारे पूर्व में जिधाई करहें बरत्मान में अभी तीशे हाली में उन्होंने चुनाब लड़ा और इन पे कहीं को प्रोजेक्ट है यहां को रेडवे का प्रोजेक्ट के चल रहा है और कुछ कंपनी है उनके ऑफिस में गए थे वहां पर कुछ लोग बैठे थे और जिसलिके से नोंने बताया कि वहां पर उन्होंने जाली ग्लोच की और बाहर आके उनके उपर जान लेवा हमला हुआ है और मुझे लग रहा है कि वैसे लेक्टेड लोग और मौजिज लोग उनके पर हमला होंगे तो ऐसे जो समाजिक तत्व हैं उनके होसले बढ़ेंगे सरकार सकती से के साथ निप्टेगी और इसमें कानून अपना काम करेंगा कोई कोताई निबर दी जाएगी और जिन जिन लोगों ने ऐसा काम किया है उनको बक्षा नहीं जाएगा चाए वो कोई भी हो उनको बिलकुल जो है सकत किया जाएगा तो अपने आप बताएंगे कि कौन-कौन लोग थे और कल सनीबार है संडे तक हम पुरी रपोट लेंगे अगर पुलिस की कारवाई में कोई भी थोड़ी बहुत भी कोई कुटाई रही तो सुमबार को विधान समय मामला उठाए नहीं और मैं व्यक्तिका त चिम्ति है तो ठीक है अन्यता थान समय मामला इसलिए उठाए जाता है कि जब कोई कारवाई ना हो तो पुलिस को ऐसे मामलों में चाहे इन के उपर हमला हुआ है चाहे किसी और के हुआ है समाज में हिमाचल प्रदेश बहुत ही पीसफुल स्टेट है और एक पीसफुल स्टेट में अगर ऐसी चीज़ें होगी तो उन लोगों के साथ सकती से निफ्ठना चाहिए वो कोई भी हो